दोस्तों गर आप भी रोहिति शर्मा को एक महान खिलाडी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों आयरलेंड की सरजमी पर भारतिय खिलाडियों ने गदर मचा कर रख दिया दीबक हुड़ा से लेकर कैप्टन हार्दिक पांडिया तक ने गजब का खेल दिखाया इन दोनों ही बलेबाजों ने तूफानी बलेबाजी करके टीम इंडिया को एक आसान सी जीत दिला दी वही हार्दिक पांडिया की लाजवाब कपतानी और all round production पर टीम इंडिया के नियमित कपतान रोहित शर्मा ने बयान दिया है उन्होंने हार्दिक पांडिया की तारीफ करते हुए कुछ ऐसी बाते कहीं है जिसे सुनने के बाद आपको यकीन करपाना मुश्किल हो जाएगा यदि आपको भी जानना है रोहित शर्मा ने क्या कहा है अपने बयान में तो उसे जानने के लिए वीडियो क अंति तक जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित शर्मा और हार्दिक पांडिया में इसे बहतर कप्तान कौन है अपनी राए नीचे दियेगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तों हार्दिक पांडिया की अगवाई में टीम पार किया वहीं भारतिय टीम को जीत के लिए जरूरत थी एक सो नौर रनों की ऐसी में टीम के सबसे मैत्वबूर बलेबाज गाएकवार चोटिल हो गए थे जो ओपनिंग करने नहीं आये और इशान किशन के साथ ओपनिंग करने आये दीपक हुड़ा और पहले ही ओवर मे गेंदों में ताबरतूर 24 रन बनाए जिसमें उन्होंने एक चौक्य और तीन गगन चुम्बी छक्के लगाए और दीपक हुड़ा ने अंते तक नाबाद रहते हुए 29 गेंदों में 45 रन बनागर टीम इंडिया को जीत दिला दी वहीं भारतिय टीम की जीत के बाद टीम इ अच्छी कप्तानी की उन्होंने ये बता दिया कि वो भविश्य में भी भारतिय टीम के नियमित कप्तान बन सकते हैं उनके अंदर अध्भूत शमता है जिस तरीके से उन्होंने प्रैशर को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया उनको बाकी खिलारियों से अलग बनाता है हार्दिक के अंदर कई सारी qualities हैं वो एक अच्छे बलेबास के साथ अच्छे गेंबास और बहतरीन शेत्र रक्षन भी हैं मुझे लगता है कि टीम इंडिया के अगले कप्तान हार्दिक पांडिया को ही बनाना चाहिए उनके अंदर नेतरित्व की भी बहुत अच्छी quality है वो आगे जाकर एक बहतरीन कप्तान साबित होंगे दोस्तों रोहित शर्मा ने जिस तरीके से हार्दिक पांडिया को लेकर अपना बयान दिया है उनके इस बयान को सुनकर ऐसा लगता है कि कहीं न कहीं वो हार्दिक पांडिया के औल राउंड प्रदर्शन और कप्तानी से काफी ज़्यादा प्रभावित हैं और उन्होंने ये भी इशारा दे दिया है कि आगे आने वाले समय में हार्दिक ही भारतिय टीम की कमांड समालने वाले हैं दोस्तों आपको क्या लगता है हार्दिक पांडिया आगे आने वाले समय में टीम इंडिया के कप्तान होंगे या नहीं अपनी राए नीचे दियेगे कमेंट बॉक्स में जरूर दें आजी शानदार खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद